चीनी वैज्ञानिकों को हिमालय में दुर्लभ खनिज के संभावित विशाल भंडार मिले हैं। वैज्ञानिकों ने artificialintelligence की मदद से ये दुर्लभ भंडार को खोजने में सफलता हासिल की है। हांगकांग की website South China Morning Post के अनुसार इस नई खोज से चीन इस क्षेत्र में प्रमुख आपूर्तिकर्ता बन सकता है। हालांकि सुदूर और कठिन इलाका होने की वजह से इन खनिजों के खनन में समस्या हो सकती है और इसमें दसियों सालों का वक्त लग सकता है। आउटलेट में आगे कहा गया कि वुहान में China University of Geo Sciences के शोधकर्ताओं ने तिब्बती पठार में स्थित 1000 किलोमीटर लंबी भूमि में फैले इन भंडारों का पता लगाने के लिए एआई का इस्तेमाल किया। एससीएमपी रिपोर्ट में कहा गया कि चीन 2020 से इस खजाने को ढूंढने के लिए एआई सिस्टम का निर्माण कर रहा था। इस परियोजना का नेतृत्व जू रेंगुआंग और उनकी टीम कर रही थी। रेगुआंग की टीम ने नए दुर्लभ पृथ्वी भंडार का पता लगाने के लिए कच्चे उपग्रह डाटा को स्कैन करने के लिए एआई आधारित प्रणाली का निर्माण किया। शोधकर्ताओं के मुताबिक चीन में अगले 15 से 20 वर्षों में औद्योगिकीकरण और शहरीकरण में कमी की वजह से लोहा, तांबा, एल्यूमिनियम, कोयला और सीमेंट जैसे थोक खनिज संसाधनों की मांग तेजी से घटने की उम्मीद है। इसके बाद खनन का ध्यान मुख्य रूप से दुर्लभ खनिज पर स्थानांतरित हो जाएगा। नई ऊर्जा, रक्षा और सैन्य प्रौद्योगिकी और सूचना प्रौद्योगिकी जैसे उभरते उद्योगों में दुर्लभ पृथ्वी धातुओं की जरूरत होगी, जो उन्हें वैश्विक प्रतिस्पर्धा में एक प्रमुख रणनीतिक खनिज संसाधन बनाती है। देश के शोधकर्ताओं का मानना है कि ये खोज संतुलन को चीन के पक्ष में झुका देगी। आउटलेट ने कहा कि वैश्विक भंडार में चीन की हिस्सेदारी 1980 और 1990 के दशक में 43% से घटकर 2021 में 36.7% हो गई। इस बीच चीन के बाहर दुर्लभ पृथ्वी संसाधनों में महत्वपूर्ण वृद्धि देखी गई, जो इसी अवधि में दोगुनी से भी अधिक है। प्रौद्योगिकी में तेजी से बदलाव ने दुर्लभ पृथ्वी खनिजों को ऊर्जा से लेकर रक्षा अनुप्रयोगों तक कई अनुप्रयोगों में एक महत्वपूर्ण हिस्सा बना दिया है। चीन द्वारा विकसित एआई प्रणाली को हल्के रंग के ग्रेनाइट की पहचान करने के लिए प्रशिक्षित किया गया था। चीनी भूवैज्ञानिकों को माउंट एवरेस्ट सहित पूरे हिमालय में ऐसे ग्रेनाइट फैले हुए मिले, लेकिन हाल तक वे इनके खनन के बारे में सोच भी नहीं सकते थे। लगभग एक दशक पहले उन्होंने गलती से तिब्बत के कुछ चट्टान नमूनों में दुर्लभ खनिजों और लिथियम की खोज की, जिससे उन्हें नए एआई उपकरण विकसित करने की दिशा में काम करना पड़ा। शुरू में मशीन की सटीकता 60% थी। इसके बाद शोधकर्ताओं की टीम ने एआई सिस्टम में चट्टानों की रासायनिक संरचना के बारे में जानकारी जोड़ी, जिससे उसकी सटीकता 90% तक बढ़ गई।